हेलो फ्रेंट्स आज हम लोग पढ़ेंगे सेपी का नेविगेशन, सेपी का नेविगेशन सीरीज जो बना रहा था मैं इसमें पहले से तीन वीडियो अल्रेडी मैंने बना रखे, आज चौते वीडियो की चौती सीरीज की बात होगी, अभी तक हम लोग ने फेवरिट्स हम्झाता, आज का जो हमारा वीडियो होगा, उसमें हम दो मिनू को कवर करने वाले है, एक होता है एडिट और एक होता है मिनू, तो ये दोनो ही हम लोग कवर करने वाले तो चलि देखते हैं, SAP में, सबसे पहले बात करेंगे, edit में, सबसे पहले execute, नॉइमिली जब reports हम लोग देखते हैं, तो execute करना पड़ता है, reports को, reports execute करना पड़ेगा, कोई भीची सको execute करने के लिए, F2 बटन भी दिया है, execute भी, just like आपको एक छोड़ा सा concept दिखाता हूं, just like मान लेजे मैं accounting में हूँ, financial accounting में हूँ, general laser में हूँ, document industry, मान लेजे ये मुझे general posting करनी है, तो general posting करने के लिए यहाँ पर double click करें, या तो आप edit में जाके execute button दबा देजे, बात तो एक ही है, तो मेरे ख्याल से double click करना ज़्यादे पसंद है, और दूसर नंबर, तीसर नंबर तो इंटर कर देजे, that's it, सबसे best तो इंटर, तो execute का मतलब क्या होता, बस यह मैं जा रहा था आपको, ओके वापस आने के लिए home पे, home पे आने के लिए slash n होता है, सबको पता है, slash n से हम लोग home पे आ जाते हैं, अब इसी की just नीचे था execute with new window, अगर हम चाहते हैं कि general posting तो हो, और साथी साथ मेरा new session create हो जाए, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे edit में जाके execute new window करेंगे, तो जो general posting खुलेगा वो एक नए window पे खुलेगा, इसको हम लोग नया window कहा सकते हैं, new session कहा सकते, जैसे कि पीछे हम लोग ने देखा भी तक हम लोग एक समय में 6 sessions create कर सकते, एक तो अलज़ी open रहता है, 5 session और हम create कर सकते हैं, जैसे यह दिखे, इस पे GL posting कर रहे हैं, और इस पे अभी समय कुछ नहीं चल रहा है, यह suppose कर यह इस पे हम लोगो FB50 GL account document open कर लेते हैं, दूसरे पे हमारा देखे, यह दूसरा window चल रहा है, यह बड़ा ही fruitful है, बहुत ही फायदेमन्द है, जैसा कि मैं आपको बता दूँ कि अगर मैं इस समय जिल document posting कर रहा हूँ, तब तक कोई मेरे ही, मेरे कलिग आया, उसने का सर वो sales report जड़ा देखना था, या sales report मरे को भेज दीजिए, या कोई party के information उसे देखनी है, तो मुझे अपना work यहां से close करने की जरूँद नहीं है, यहां से मुझे close करने की जरूँद नहीं है, मैं एक नए session में चला जाओंगा, नए session के लिए देखिए, यहां पे, simple सा आप एक shortcut की use करी, control and, normally, अगर हम excel फाइल या word की फाइल में, control and से होता नया फाइल, बट यहां पे क्या control and जैसे मैंने press किया, देखिए, एक new session यहां पे open हो गया, तो new session पे फिर वो जो भी कह रहा है आप से, आप वहां तक जा सकते हैं, और आपका काम भी इसमें disturbed नहीं हुआ, आपका अपनी जग़ा पे काम भी कर रहा हूँ, तो new session है, तो करीबन देखिए, फिलहाल तो मैंने तीन sessions open कर रखे हैं, तीन session और open कर सकते हैं हों, खुल मिला के 6 session, तो मेरे ख्याल से edit में, हम लोग ने यह समझ लिया, सॉरी, सब्सक्राइब हम लोग home पे आते हैं, हम लोग अभी home के edit menu को समझ रहे हैं, तो home में देखिए, execute आ गया, execute with new window, मेरे ख्याल से ही समझ में आ गया, अब अगला क्या है, create shortcut on desktop, just like हमें सबसे यह दे transaction, f-02 पे करना होता है, तो हमने इसको select किया, और edit में जाके, create shortcut on desktop पे अगर click कर देंगे, तो क्या होगा, shortcut एक create हो जाएगा, किस पे, on desktop पे, नीचे देखिए, shortcut is created on the desktop, अगर हम desktop पे जाके देखें, इसको minimize करते हैं, window D दबादी ज़्यादे अच्छा है, यह general posting का यहाँ पे देखिए, icon आ गया, हाँ, लेकिन इसके लिए ध्यान रखिएगा, हमारा user login होना चीए, तभी यह shortcut keys काम आएंगे, अब यह shortcut keys दबाते ही, okay, allow करना है, allow कर दे रहा है, okay, सीधे देखिए, entry यहाँ खुल गए, सीधे GL posting में हम लोग पहुझ गया, slash n, home पे आगए, फिर से window D से minimize कर देता हूँ, और यहाँ double click, अभी जो बार-बार मेरा box खुल रहा है, अगर मैं remember my decisions को टिक कर दूँ, allow कर दूँ, तो अभी यह बार-बार मेरे से नहीं पूछेगा box, सीधे मेरा GL posting open हो जाएगा, मैं slash n करके enter कर रहा हूँ, और फिर window D दबा रहा हूँ, फिर से दिखे, इस पर double click कर रहा हूँ, अब मेरे से वो नहीं पूछेगा, और सीधे-सीधे मेरा GL posting document खुल जाएगा, तो मेरे हिसाब से, edit menu के जो तीन option थे, home button पे, अगर home पे रहते हैं हम लोग, तो execute, execute new window, और create shortcut on desktop, तो आप ये तीनों ही चीज़ें आपको clear हो गया, अब हम लोग बात करेंगे menu की, menu में सभी लोग को पता है, user menu होता है, user menu, देखें, यहाँ पर user menu आ रहा, SAP menu गयब हो गया, SAP की जग़़ पर user menu आ रहा है, तो कई लोग सोचते है, SAP menu नहीं कहां गया, हम लोग यहाँ से कर रहे थें, वही चीज़ यहाँ पर, तो देखें, पहला user menu, SAP menu, इसमें भी पहला user menu, फिर SAP menu, तीसरी चीज़ होती है, हमारा business workplace, यह सबसे interesting चीज़ है, अगर SAP में आगर कुछ नया चीज़ है, जिस होता ना किसी भी software में, अगर हम कोई नहीं चीज़ सीख रहे है, तो बिलकुल यह एक नहीं चीज़ है, बाकी चीज़ तो आपको लगबग, इससे पहले के software में, आपने कहीं नगई कुछ नहों कुछ चीज़ें सीखी थी, similar कुछ-कुछ लग जाता है, लेकिन यह business workplace is very different, इसका इकन यह थर्ड, अब आप देख रहा होंगे, यह आपे new message है, inbox है, outbox है, कुछ-कुछ चीज़े समझ में आ रही होंगे, trash है, सर यह SAP का अपना खुद का mailing system है, हम लोग SAP में एक दूसरे users को कोई भी mail पहुचा सकते हैं, through this business workplace, बस मुझे स्थामने वाले का user ID पता होना चाहिए, मैं उस user पे उसको कोई भी message पहुचा सकता हूँ, टेक, चलिए एक छोड़ा सा इस पे practical करके देखते हैं, अब कस home पे आना है, slash end कर देंगे, home पे आ जाएंगे, बाकि यह button भी है, SAP Business workplace का, इस पे click कर देजे, अब जैसे मेरे को एक नया message करना है, तो जिसको भी message करना है, जैसे हम इस पे click करेंगे, ओके next, यहाँ पे देखे, सबसे पहले चीज़ पूछ रहा है, new message थे, तो बताओ title बताओ, यहाँ पे हम title लिख देंगे, मैरे senior है, जफर खान, मुझे उनसे कुछ question पूछना है, किसी party को लेकर के, कुछ details मांगनी है उनसे, तो मैं help मांग रहा हूँ, मैंने subject लिख दिया, party, detail, हाई, जफर, J, Z, there is a, suppose करो, there is a party, code, 2191, to, please give, contact details, तो इनके हमें contact details छीए, तो यह हम detail हम देख नहीं पा रहे हैं, तो हमने जफर खान से हमने, यह help मांगे है, कि मुझे इसका party का, contact details दे तो, अब यहाँ देख रेसिपेंट, जिसको भी भेज रहा है, उस यूजर का, हम लोग रेसिपेंट कोड यहाँ पर लिख देंगे, तो अगर आपको कोई पता है, यहाँ टाइप कर दिए नहीं, तो यहाँ से आप ढून लेजिए, अब यहाँ लास्ट नेम, फर्स्ट नेम, कंपनी नेम ही सबा रहे है, नमली उसका यूजर नेम लिख दिजिए, वैसे पता होता है, तो ऐसे भी अपला किसमाल जी मुझे नहीं पता है, मैं कुछ नहीं लिखता है यहाँ पर, अब मैं यहाँ पर इंटर कर दे रहा हूँ, जैसे इंटर करता हूँ, इतने सारे देखे यूजर्स हैं, बहुत सारे यूजर्स हैं, IDES, US में, SAP AG में, बहुत सारे यूजर्स हैं, अगर आप देखोगे, इतने सारे यूजर्स हैं इसके अंदर, मुझा आईडिए सर्वर में जो यूजर्स बने हुए यह सब हमें दिख रहे है हम बिल्कुल हम लोग का ऐरेंग सी से था यहां सी से भी कर सकते है भी देन सी ओके यहां से अरेंज कर लिए जाते हैं अब फाइंड भी कर सकते हो कंट्रोल एफ से हम लोग फाइंड भी कर सकते हैं यहां पर टिक कर लिए और देन और यहां पर आगया रेशिपी अडिटेल्स बस और कुछ कहीं में नहीं क्लिक करना है इनको अगर कुछ अटेश्मेंट भीजनी है यह तो सेंड का बटन है और य वसके साथ तो मैं अटेश्मेंट लगा सकता था कुछ भी कोई भी अटेश्मेंट आप यहां पर लगा सकते हैं जो हो सकता है आप जैसे बात है इसमें आपको खुड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा इसलिए माली यह मेरको यह मेल भेजनी है उपर इनकिया ओके नाटीज अटेचिंग अलाउ कर दिजिए अलाउ करने के बाद अटेच्मेंट इस क्रियेटेड इसके बाद सिर्फ एक बटन छोड़ा सा दबाना है वह सेंड बटन डबाते ही इट विल टेक टाइम थोड़ा सा ये वर्क प्लेस लेता है बाकी ये मैसेज सामने वाले को जफर गान को पहुच जाएगी और अगर वो आपको कुछ अगर इसक का रिप्लाई करते हैं सॉरी कनेक्शन एरर आ गया कोई नहीं हम लोग अभी तुरंद कनेक्शन करते हैं लोग अफ हो गया तो फिर से मैंने लॉग इन कर दिया है फिर से हम लोग को वहाँ पर हमका एरर आ गया था सो मैसेज गया नहीं मैं फिर से यहाँ पर न्यू मैसेज करता हूं यह हमारा यूजर आड़ी तो यहाँ देखी रहा है अब यहाँ पर देखें टाइटिल है जायर से बात है यहाँ पर हम लोग को लिखने सपोस्ट करिए पार्टी डिटेल था हम लोग पार्टी डिटेल मैं फिर से लग दे रहाँ ओके यहाँ पर्या पर मैसेज लग देता हूं दियर जपर खान प्लीज प्रोवाइड पर्टी डिटेल ओफ सपोज सपोज दिस वन ओके और हमें रेसिपिन मेरो को याद है तो मैं यहाँ पर टाइप कर दे रहा हूँ बाकि आपको सर्च करने का तरीका मैंने पीछे बता ही था एके एन देन सेंड अटेच्मेंट करना है तो अटेच करिए वरना सीधे सेंड ओके मैंने देखे सेंड कर दिया मैसेज अब मेरा आउट बॉक्स में याप दीख भी रहा होगा हुआँ अउट बॉक्स में दिख रहा है यह मैंने जो भी सेंड किया है अच्छा मैंने टैटिल लिख है covered detailed अच्छा दोनों तो दिखा रहा है सेंड हुआ है अच्छा इसका नहीं दिखा रहा है, send date दिखा रहा है, किस date में मैंने send किया था, ओके, आप देखें यहाँ पर send date यहाँ पर दिरख है, आज मैंने बेजा, send date, अब यह कुछ attachment था, कुछ attachment नहीं था, यह वाला message में है मेरा फिलाल, अब अगर इसको अगर open करेंगे, मैंने message यह लिख है, dear Zafar, please जो भी है, please provide the party detail, अब यहाँ पर attributes हम देख सकते हैं, owner created by, कौन create किया, हम ही लोग create किये हैं, कितने बज़े, सब कुछ दे रखा है, recipient list, recipient list, अब देखिए, सबसे नहीं चीज़ है, जो normally आपको mail में नहीं पता चलती है, अब देखिए, status green दिख रहा है, status green का मतलब तो transmitted हो गया, दूसरा number, क्या सामने वाले ने read किया कि नहीं किया, हमने send किया, यह तो पता चल गया, recent read किया, उसने कि नहीं किया, यह तो नहीं पता चल रहा है, वो जैसे ही यहाँ पर read करेगा, जैसे उस पर double click करेगा, inbox पर, वैसे ही यहाँ पर तुरंद read आ जाएगा, यहाँ पर read पर information कितने बज़े उसने read किया, replied अगर वो मेरे इस सवाल का जवाब भी देगा, तो मेरे को reply पर भी message आ जाएगा, या किस time पर उसने reply किया, जो कि normally mail में, अगर हम Gmail या किसी और mail में करते, तो हमें यह नहीं पता कर पाते हैं, हम message गया, बट हम यह नहीं पता कर पाते हैं, कि message उसने कब read किया, कितने बज़े read किया, but SAP provide us this information, और यह SAP का अपना mailing system है, देखें यह अब read किये कि ने read किये हमें information मिल जाएगी, अब हम लोग वापस आते हैं, back करते हैं, अगर हम लोग inbox अपना check करें, तो inbox में जो भी होता है, जो भी message आना होगा, वो यहाँ पर आएगा, बस यहाँ पर क्या करना होता है, आपको refresh बटन दबना होता है, अगर कोई भी reply आती है, तो reply भी आ जाएगी, फिलाल यहाँ पर तो कुछ है नहीं, यह पुराने messages है, date receive यह देख रहाँ होंगे, आप date, दूसरा है, बाकि हमारा outbox की जो details है, वो यहाँ पर देख रही है, सब लोगों, कभी भी just like एक पुराने document पर ही मैं आपको दिखा देना हूँ, अगर इसकी details अगर हमें reply करनी होती, ठीक है, अगर माल लोग इसको reply करना है, तो यही बटन दबाना है, यही से reply कर देते हैं हम लोग, और सामने वाले का अपने आप आ जाता है, यहाँ पर जो भी message लिखना है, हाई करके हमने suppose करो, उसे send कर दिया details, जो भी, तो यहाँ पर हमें बैटके भरना नहीं पड़ता है, अपने आप details आ जाती है, और यहाँ पर सीधे क्या करना होता है, और यहाँ पर सीधे क्या करना होता है, तो इस तरीके से हम लोग इसका mailing system यूज़र से थे हैं, यह देखे, जब कोई read करता है ना, जिस लाइक मैंने send किया, इतने बज़े, उसने read किया, हमने 15 को send किया था, और उसने 16 को read कर लिया था, और उसने फिर reply किया था 2 December को, इस तरीके से हम लोग या आज मैं reply कर रहो, तो यह पूरा details पूरा maintain होता है, तो यह अपना SAP का business workplace है, जिसको हम लोग use कर सकते हैं, और इसमें inbox, outbox, सब कुछ है, event race है, यह mainly है कि आप और research इसमें कर सकते हो, जितना आप इसमें और deeply जाना चाहो, जा सकते हो, inbox है, outbox है, ठीक है, यह सब कुछ available है, अपने folders भी create कर सकते हो, तो आज के लिए वीडियो में इतना ही, तो हम लोग ने edit complete किया, और menu में भी हम लोगों ने यह देख लिया, user menu, SAP menu, business workplace, refresh समझते हैं, refresh के बारे में कोई खास बताने लाइक नहीं है, refresh करते हैं, जायर से बादे data हमारी refresh हो जाते हैं, तो आज हम लोगों ने इस menu में हम लोग ने दो और complete कर लिए edit और menu, अगला जो वीडियो आएगा हम लोग का system और FI, यानि help के उपर, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, इसे like करे, share करे, subscribe उटोन दबाना भूल जाए, thank you for watching this video,